Latest news update के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। भारतीय currency में जिस प्रकार गिरावट आ रही है, उससे तो यही लगता है कि लोगों पर महंगाई की मार कहाँ जाकर रुकेगी। आम जनता को कब तक झेलनी पड़ेगी। सरकारें तरह तरह के बयान देकर अपना पल्ला झाड़ लेती हैं, लेकिन विशेषज्ञों की मानी तो रुपए में गिरावट से डॉलर, रुपए में गिरावट और डॉलर में बढ़त होना वैसे तो पहली बार नहीं है, लेकिन सरकार का दावा है कि भारत में रुपए में गिरावट और petrol और diesel के भाव का बढ़ना सरकार को बार बार कटघरे में खड़ा कर रहा है। हालांकि petrol और diesel के दाम कम होने की संभावना बनी हुई है। 11 सितंबर यानी मंगलवार को यह बढ़कर 72.59 हो गया था। वहीं 12 सितंबर बुधवार को 72.69 रुपये हो गया। सीधा 10 पैसे की बढ़त हुई है। बुधवार को रुपया और निचले स्तर पर पहुंच गया है। कुछ का कहना है कि डॉलर की कीमत 80 के पार पहुंच जाएगी। विशेषज्ञों ने कहा कि 72 भी बहुत ज्यादा है और कुछ का कहना है कि इससे अर्थव्यवस्था पर कोई असर नहीं पड़ेगा। पिछले कई दिनों से रुपए में लगातार गिरावट देखी जा रही है। जैसा कि सोमवार को विरोधी दलों ने मिलकर भारत बंद कर विरोध प्रदर्शित किया था, जिसकी आग पूरे भारत में देखने को मिली। इसका सबसे ज्यादा असर बिहार और मुंबई में देखने को मिला। बिहार में तोड़फोड़ देखने को मिली। वहां 2 साल की एक मासूम बच्ची इस विरोध प्रदर्शन में उसकी जान चली गई। सवाल ये उठता है कि क्या इस तरह की तोड़फोड़ करने से रुपए में गिरावट रुक जाएगी या फिर petrol और diesel के दाम कम हो जाएंगे।